Good morning friends. तो आज का हमारा टॉपिक है muco और bioadhesive system and the floating drug delivery system. दो तरह के सिस्टम आज हम लोग देखेंगे, सही है। muco और bio-adhesive वो सिस्टम होंगे या वो ड्रग सिस्टम होगा या कैरियर सिस्टम होगा जो कि ड्रग को कैरी करेगा और वो कैरियर सिस्टम है ना वो जाके आपके म्यूकस मेम्ब्रेन या जो बायोलॉजिकल सिस्टम है ना उनकी म्यूकस मेम्ब्रेन में जाके एडहेर हो जाएगा विदाउट एनी फिजिकल चेंज। मतलब उस सिस्टम में कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन वो जाके जो भी ड्रग है ना वो आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन की तरफ अटैच हो जाएगी। उसके बाद क्या करेगी, धीरे धीरे जो है ना ड्रग एजेंट वहाँ पे रिलीज़ करेगी और वो म्यूकस से एब्जॉर्ब होके आपके सिस्टम में, मतलब जो सिस्टम है, मतलब जहाँ पे इफेक्ट चाहिए वहाँ पे जाके ड्रग इफेक्ट दिखाएगी। तो उसे हम लोग muco और bio adhesive system कहते हैं। और दूसरा है फ्लोटिंग सिस्टम। वो सिस्टम ड्रग का, मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप कोई ड्रग ओरली ले रहे हो, सही है, और वो ड्रग है ना इतना इतनी देर है ना जीआई में, आ, मतलब उसका जो ट्रांजिट टाइम है ना वो बहुत फास्ट है, इतना इतनी देर है ना जीआई में रेजिस्ट नहीं करती, मतलब जीआई में नहीं रहती और वो जल्दी जीआई से बाहर निकल जाती है। या स्टमक में ना इतना इसका जो स्टमक एम्प्टी टाइम है ना वो बहुत फास्ट है, या जो ट्रांजिट टाइम है ना वो बहुत फास्ट है, इतनी देर है ना स्टमक में वो आ, मतलब कि नहीं रह सकती। तो क्या होगा, जितना जल्दी स्टमक में जाए, स्टमक से निकलेगी, एब्जॉर्ब होगी और क्या होगा, जल्दी उसका इफेक्ट आ जाएगा। लेकिन हमें वो जल्दी वाला नहीं चाहिए, हमें drug delivery system ऐसा चाहिए जो कि मतलब कि कंट्रोल्ड हो। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो हमारी ड्रग है ना उसकी डेंसिटी को हम लोग कम कर देते हैं। जैसे हम लोग डेंसिटी किसी चीज़ की कम करते हैं तो वो फ्लोट करती है ना सरफेस पे, तो वो क्या करेगी, गैस्ट्रिक फ्लूइड जो फ्लूइड है ना उस पर फ्लोट करेगी, तो उसको हम लोग फ्लोट फ्लोटिंग सिस्टम कहते हैं। आगे चलते हैं तो आपको ज़्यादा समझ आ जाएगा। अब अगर हम लोग बात करते हैं bio-adhesive और the bio bio adhesion और the bioadhesive system, तो यहाँ पे जो muco और बायो इसीलिए यूज़ किया गया है क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन या किसी भी बायोलॉजिकल आपका जो आपके जो बॉडी पार्ट है ना उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन वगैरह पे एडहेर हो जाएगा विदाउट एनी फिजिकल चेंज। मतलब जैसी आपने दी थी ना वैसे ही रहेगी, लेकिन सिर्फ एडहेर हो जाएगी टू the mucus और किसी भी बायोलॉजिकल टिश्यूज़ के साथ, सही है। अब हम लोग देखते हैं bio adhesion. Bio adhesion this is such condition in which two material, मतलब दो मटेरियल होंगे, one of which is of biological nature, मतलब एक बायोलॉजिकल नेचर का होगा और are held together for extended period of time, एक एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम तक वो विद हेल्ड मतलब एक दूसरे के साथ अटैच्ड होंगे और जो अटैचमेंट होगी ना वो क्या होगी, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, मतलब जो ड्रग है उसके सरफेस पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस हैं और जो हमारी जो मतलब बायोलॉजिकल सिस्टम है उसके ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस हैं वो दोनों फोर्सेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अट्रैक्ट करेंगी तो क्या होगा, दोनों जो सिस्टम है ना वो एडहेर हो जाएंगे। मतलब एक ड्रग सिस्टम जो आप लोग दे रहे हो और दूसरा जो आपका बायोलॉजिकल सिस्टम है, दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के साथ एडहेर हो जाएंगे, तो उसको हम लोग बोलते हैं बायो एडिजन। यहाँ पे लिखा है ना, मतलब दो सिस्टम, एक, एक जो कि बायोलॉजिकल नेचर का है और दूसरा मतलब कि जो आपने दिया है, तो दोनों एक एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए एक दूसरे के साथ अटैच हो जाते हो जाते हैं। Bioadhesive system, bioadhesive system such drug carrying system which withheld with any part of the body, मतलब बॉडी के किसी भी पार्ट पे वो विदहेल्ड हो सकता है for an extended period of time, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, bio adhesive system. मतलब कोई भी कैरियर सिस्टम जो कि आप लोगों ने बनाया है, सही है, वो जाके आपके किसी भी बॉडी के पार्ट से अटैच हो जाए या एडहेर हो जाए for an extended period of time. जब ये एडहेर हो जाते हैं ना, इस तरह का सिस्टम होता है। ये है आपकी बायोलॉजिकल मतलब कोई भी बॉडी सिस्टम, ये है आपकी जो ड्रग आपने दी है, सही है, वो यहाँ मतलब कोई भी फिजिकल चेंज इस ड्रग में नहीं आएंगी, ना डिजोल्व हुई, कुछ भी नहीं हुई, ये जाके यहाँ पे एडहेर हो जाएगी। एडहेर होके धीरे धीरे अपना जो सब्सटेंस है ना वो रिलीज़ करेगी और वो एब्जॉर्ब होता जाएगा। और ये जो सिस्टम है ना, हम लोग किस रूट से दे सकते हैं, नेज़ल रूट से दे सकते हैं, और दूसरा जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट, उस मतलब उन रूट से ये हम लोग दे सकते हैं। अब जो सेकंड है ना वो है floating drug delivery system. अब इसमें क्या होता है, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें क्या है, ड्रग फ्लोट करेगी ऑन the gastric fluid, जो गैस्ट्रिक फ्लूइड है ना उसके ऊपर वो ड्रग क्या करेगी, फ्लोट करेगी, तो उसको हम लोग कहते हैं floating drug delivery system. और हम लोग ये सिस्टम क्यों बनाते हैं, इसलिए बनाते हैं, उन ड्रग्स के लिए बनाते हैं जिनकी जो गैस्ट्रिक रेजिडेंसी टाइम है ना बहुत कम है, मतलब वो गैस्ट्रिक जो हमारा स्टमक है ना वहाँ पे इतनी देर नहीं रुकता, जल्दी मतलब स्टमक से पास हो जाती है, तो ऑब्वियसली जल्दी पास होगी, जल्दी एब्जॉर्ब होगी, मतलब उसकी जो मतलब जल्दी फिर वो एलिमिनेट भी हो जाएगी, तो उसका जो एक्सटेंडेड रिस्पॉन्स है ना वो हमें नहीं मिलेगा। तो उसके रिस्पॉन्स को एक्सटेंडेड करने के लिए हम लोग उसको इस तरह का सिस्टम बनाते हैं। अब इसमें या तो क्या होगा, रेजिडेंसी टाइम कम होगा, या तो जो ट्रांजिट टाइम है ना वो बहुत फास्ट होगा इसका, मतलब जल्दी स्टमक से निकल जाएगी। अब इस सिस्टम को बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कैरियर सिस्टम बनाते हैं, सही। एक कैरियर सिस्टम यूज़ करते हैं जिसको हम लोग ग्लोबुलर कैरियर बोलते हैं, मतलब जो ग्लोबुलर है ना शेल, वो हम लोग अपने ड्रग के ऊपर बना देते हैं। इससे क्या होता है, जो ड्रग है ना उसकी डेंसिटी कम हो जाती है। जैसे ही ड्रग की डेंसिटी कम हो जाती है ना as compare to the gastric fluid, तो वो फ्लोट करती है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। फॉर सपोज आपके पास है ना, मतलब पानी, आपने ना कभी पानी पानी लिया है और उसमें बर्फ़ डालते हैं, तो जो बर्फ़ होती है ना वो पानी के ऊपर मतलब फ्लोट करती है। क्यों?
इसलिए क्योंकि बर्फ़ जो आपने ली है ना उसकी डेंसिटी कम होती है as compare to the water. अब आप कहेंगे वो जो बर्फ़ जो हम लोग मतलब आइस लेते हैं वो तो हैवियर देन मतलब कि वाटर होगी, लेकिन उसकी डेंसिटी कम होती है। कैसे? जैसे आप लोग है ना आइस जमाने के लिए रखते हैं ना, पानी रखते हैं तो वो मतलब उसका वॉल्यूम कम होता है, बट जब जैसे ही वो आइस में कन्वर्ट हो जाती है तो उसका वॉल्यूम मतलब वो एक्सपेंड हो जाती है, उसका वॉल्यूम इंक्रीज होता है। जैसे ही वॉल्यूम इंक्रीज होता है तो डेंसिटी पानी की क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है। जब वो आइस फॉर्म में वाटर होगा ना तो उसकी डेंसिटी कम होगी as compare to the liquid form. तो जो लिक्विड है ना आइस उसके ऊपर मतलब जो पानी है उसके ऊपर आइस कैसे फ्लोट करती है, तो इसी तरह हम लोग क्या करते हैं, जो हमारी ड्रग है ना उसकी डेंसिटी को कम कर देते हैं, तो वो गैस्ट्रिक फ्लूइड है ना उसके ऊपर फ्लोट करेगी for the extended period of time. तो इसको मतलब फ्लोट करने के लिए और इसकी अपेरेंट डेंसिटी जो ड्रग की है ना उसको डिक्रीज़ करने के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं वो होता है ग्लोबुलर शेल, जो कि एज अ कैरियर हम लोग इसमें यूज़ करते हैं। This is one of the type of gastro retentive drug delivery system. Gastro retentive drug delivery system क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसमें हम लोग जो ड्रग है ना उसको रिटेन करवा रहे हैं इन अ गैस्ट्रिक फ्लूइड। अब आगे देखते हैं इसमें क्या होता है। These are those system which are based on lower apparent density as compared to the gastric fluid. मतलब जो अपेरेंट डेंसिटी होगी ना उसकी हम लोग कम कर देते हैं कैरियर लगा के, जो ग्लोबुलर कैरियर है ना उसको लगा के, as compare to the gastric fluid. तो क्या होगा, वो उस पर फ्लोट करेगी एंड ड्रग डिजोल्व डिजोल्व स्लोली, तो वो ड्रग स्लोली डिजोल्व होगी। कैरियर is used जो कि ग्लोबुलर शेल है। और अगर देखें, अगर मतलब गैस्ट्रिक फ्लूइड है, सही है, उसकी डेंसिटी कम होगी और ड्रग की डेंसिटी हाई होगी, तो ड्रग क्या करेगी, नीचे आ जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर आप पानी का गिलास लेते हैं और उसमें कोई मतलब कि निडल है ना उसको डाल देते हैं तो वो निडल नीचे आ जाती है। क्यों? क्योंकि निडल की डेंसिटी ज़्यादा होती है as compare to the water. और ऐसे ही अगर आप बर्फ़ वाटर में डालते हैं ना, आइस डालते हैं, तो वो फ्लोट करती है, क्योंकि बर्फ़ की डेंसिटी वो क्या है, कम है as compare to the water. तो वो यही सिस्टम यहाँ पे यूज़ करके, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ करके इस सिस्टम को बनाया जाता है कि मतलब ये एक्सटेंडेड पीरियड के लिए ये गैस्ट्रिक जो फ्लूइड है ना वहाँ पे रिटेन हो जाए ड्रग और धीरे धीरे रिलीज़ होके अपना इफेक्ट दिखाना शुरू कर दे। I hope आज आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर लेक्चर अच्छा है लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।